ये कहानी टाइटैनिक जहाज के उपर है टाइटैनिक दुनिया का सबसे सुरक्षित एवं कभी न डूबने वाला जहाज में से एक माना गया था जब टाइटैनिक पूरी तरह से तियार हो गया था। तब सारे वैग्यानिक घोशित कर दिये थे कि इसे अब कही भी ले जाया जा सकता है तब बहुत सारे लोग ने अपना अपना टिकेट कटाया जहाज पर जाने के लिए उसी में से एक व्यक्ति थे जिन्हें कलाक नाम था कलाक एक किसान थेवे टाइटैनिक पर सेर करने के लिए अपनी जिन्दगी की सारी जमापूंजी देकर अपने एवं अपने पाँच बेटो और पतनी का टोटल साथ टिकेट बनाए जब टाइटैनिक जहाज 10 अप्रेल 1912 को इगलेंड से अपनी प्रथम यात्रा करने बाला था उसके ठिक पाँच दीन पहले कलाक के एक बेटे को उनके पालतू कुटा ने काट लिया ये सब देखकर कलाक भी बहुत चिंता में थे कि जिन्दगी का सारा जमा पूंजी टिकेट में लगा दिया हूँ टिकेट रिफंडेबल भी नहीं है अब कलाक की पत्नी बहुत चिंता होने लगी कि एक को कुटे ने काट लिया पाँच दीन बाद टाइटैनिक पर सेर्वी करना है पर अपने बेटे को छोड़ कर कैसे जाए तब वह कलाक से बोली ऐसा करो कि आप अपने चार बेटे के साथ टाइटैनिक पर भूम आयो मैं अपने बच्चे को इस हालत में छोड़ कर नहीं जा सकती हूँ क्लाक बहुत सोच विचार किये फिर मन ही मन सोचने लगे चलो छोड़ो बच्चे को इस हालत में छोड़ कर जाना ठिक नहीं है 10 अप्रेल 1912 को जब टाइटैनिक अपने स्थान से रवाना हो रही थी तब उसने अपने चार बच्चे के साथ टाइटैनिक को समुन्द के किनारा से अपनी नम आखों से देख रहे थे कि जहाज पर सब लोग साबर होकर खुशी खुशी जा रहे थे जब टाइटैनिक रवा इस दुनिया में जो होता है अच्छे के लिए होता है